इलेवेंथ अप्रैल को मैंने आपके लिए एक bitcoin analysis वीडियो बनाया था, जिस समय bitcoin 72,000 डॉलर के आसपास था। हर कोई बुलिश हो रखा था bitcoin के ऊपर, पर मैंने डिटेल में उस वीडियो में डिस्कस किया था, जिस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, कि अभी bitcoin बना रहा है एक बहुत ही लंबे समय का कप का पैटर्न। सीधा कप का पैटर्न का ब्रेकआउट होने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है। एक बार प्रॉपरली हैंडल बने जो आपको रफली 54,000 डॉलर्स के नीचे नीचे बने हैंडल, फिर वहां से मूव आए तो वो सस्टेनेबल होगा। आप सभी ने देखा कि उस समय हर कोई बुलिश था मार्केट्स को लेके, स्पेशली bitcoin को लेके, और किसी ना किसी कारण से वहां पे एक हैंडल बना और आपको डिप भी देखने को मिला जो 54,000 डॉलर के नीचे bitcoin को ले गया था। अब यहां से स्टोरी क्या बन रही है, मेरे हिसाब से ना यहां से जो स्टोरी बन रही है bitcoin की, ऑल्दो मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूं क्रिप्टो करेंसीज में, पर मैं चार्ट रीड करता हूं और चार्ट रीड करने में मुझे जिस तरीके की स्टोरी दिख रही है, कुछ ऐसी स्टोरी दिख रही है जो अभी तक आपके सामने कोई बात नहीं कर रहा। डिटेल में डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में, complete logic, complete detail, complete psychology के साथ मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। सबसे पहले ये वीडियो प्रेजेंट किया जा रहा है Delta Exchange India की तरफ से। आप चेकआउट कर सकते हो स्क्रीन पे, ये लोग रजिस्टर्ड है FIU, financial intelligence unit of India की तरफ से, और 100% इंडियन रूल्स के लिए कंप्लायंट है। यहां पे आपको कोई भी किसी भी प्रकार का bitcoin डायरेक्टली बाय करने की जरूरत नहीं होती, पर at the same time INR में ही आप प्रॉपरली ट्रेड कर पाते हो, क्योंकि यहां पे सब कुछ ये एक ऑटोमेटेड कन्वर्जन करके देते हैं यूएसडी में, और फ्यूचर एंड ऑप्शंस में आपका काम होता है। यहां पे डायरेक्टली आप क्रिप्टोज में काम नहीं करते, आप सीधा उनके डेरिवेटिव्स में काम करते हो, जिसकी वजह से आपके लिए काफी सारी ईज हो जाती है इंडिया में काम करने की। 24/7 का इनका कस्टमर सपोर्ट सर्विस है, जिसको आप यूज कर सकते हो कभी भी डाउट हो तो। अभी हम चलते हैं अपने कंप्लीट क्रिप्टो के एनालिसिस में और कंप्लीट चीजों को देखने की कोशिश करते हैं। आप सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे चार्ट में, यहाँ पे मैंने एक आपको वीडियो बनाया था और कहा था कि एक बार यहाँ पे हैंडल बनना चाहिए। ये कंप्लीट कब बन रहा है, अब इसका हैंडल बनना चाहिए जो रफली 54,000 के नीचे नीचे 52,000 डॉलर वाज द लेवल जहां पे हैंडल का लोअर पॉइंट होगा। ये मेरी एक्सपेक्टेशंस थी क्योंकि यहीं से एक्चुअल मूव आया था इस कंप्लीट कप का। ये नीचे आया, नीचे आने के कारण बहुत सारे हो रहे हैं। जैसे पहला कारण बताया जा रहा है कि भाई जर्मन गवर्नमेंट आउट हो गई है bitcoin से, जिसकी वजह से उनकी सप्लाई आई और उन्हीं सप्लाई की वजह से यहाँ पे हमें एक क्रैश देखने को मिला, करेक्शन देखने को मिला bitcoin में। यहाँ पे मैं करेक्शन और क्रैश दोनों वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि अगर आप परसेंटेज में देखोगे तो ये 25% से ऊपर का फॉल था जो क्रिप्टोज में आपको bitcoin में मेजरली मिला था। ऑल्ट कॉइन्स अगर आप काम करते हो तो, तो और भी रिस्की काम हो जाता है। नेक्स्ट ये भी बोला जा रहा है कि एमटी गॉक्स जो एक पुरानी एक्सचेंज थी जहां पे लोगों का पैसा फंस गया था, उसने अपने पैसा रिलीज किया काफी सारे कस्टमर्स का, जिसकी वजह से यहां पे हमें फॉल देखने को मिला। मेरा बहुत सिंपल सा कारण है, देखो भाई क्या रीजन था मुझे नहीं पता, पर टेक्निकल्स मुझे क्या बोल रहे हैं वो मैं आपको जरूर बता सकता हूं। अब यहां पे स्टोरी क्या बन रही है, स्टोरी सबसे पहले मार्केट में ये चल रही है कि ये कंप्लीट कप का पैटर्न बन चुका है, हैंडल बन चुका है। अब यहां से मार्केट में बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज आने वाली है, जैसे कि ईटीएच, ईटीएफ अप्रूव होने वाला है नेक्स्ट ट्यूसडे को और वहां से काम स्टार्ट हो सकता है। तो मतलब ईटीएफ, ये वैसे भी जो रैली आई थी ना यहाँ पे क्रिप्टो में जो रैली आई थी और एक बड़ा मूव बना था, इसमें ईटीएफ अप्रूव होना एक बड़ा कारण था। प्लस ये बोला जा रहा है कि ट्रंप का जो असैसिनेशन हुआ उसके बाद ट्रंप के इस बार जीतने के चांसेस बढ़ चुके हैं।
That person is very bullish on crypto currency. वो हमेशा कह रहा है कि भाई एक ऐसे डिजिटल एक्सचेंज चाहिए जो बैंक से परे हो, जहां पे हम डिजिटल करेंसी में काम कर सके, तो bitcoin पे बहुत बुलिश है। वो आएगा तो ऑब्वियसली यूएस में क्रिप्टोज की एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ेगी, यूएस में बढ़ेगी तो ऑल ओवर वर्ल्ड बढ़ने की चांसेस ज्यादा होते हैं। तो ऐसी स्टोरीज और ऐसे नैरेटिव्स बहुत चलते जा रहे हैं। यहां पे अब सबकी एक्सपेक्टेशंस ये है कि सीधा ये फाड़ के ऊपर चले जाएगा bitcoin और एक नए हाई को लगाएगा और एक बड़े ब्रेकआउट के लिए एक लाख डॉलर तक पहुंच सकता है। मेरा यहां पे क्या व्यू बन रहा है, मैं उसके कंप्लीट लॉजिक आपको बताने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले आप ये देखिएगा, ये जो आपका कप का पैटर्न बना है, इसमें जो डेप्थ थी, ये डेप्थ है 76% की। मतलब ये जो कप बना है ना, ये कप के फॉल्टी होने के चांसेस बहुत हाई है। मैं ये क्या कह रहा हूं आप समझे, अगर आप टेक्निकल्स जानते हो ना, देखो टेक्निकल्स जो स्टॉक मार्केट में अप्लाई होते हैं वो सब जगह अप्लाई होते हैं, चार्ट कोई सा भी हो, टेक्निकल ह्यूमंस के बिहेवियर पर डिपेंड करता है। उसी बिहेवियर को मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, चिंता मत करिएगा। मैं पहले अपना व्यू आपको बताऊंगा, इस व्यू में किस स्ट्रैटेजी को और कैसे फॉलो किया जाता है उसे भी हम डिस्कस करेंगे, पर पहले आप कंप्लीट व्यू को समझिए। यहां पे एक बहुत ही डीप बना था कप, ये कप इतना डेप्थ में बना था कि यहां से वापस से पूरा का पूरा रिकवर होने में ऑलरेडी तीन गुने आपको रिटर्न्स मिल चुके हैं, मतलब थ्री एक्स आपका प्रॉफिटेबिलिटी ऑलरेडी हो चुकी है बॉटम से ऊपर तक। सोलह हजार का bitcoin ऑब्वियसली आपका सत्तर हजार के ऊपर चले गया, एक बहुत बड़ा मूव आ गया। इसके बाद ये हैंडल बना तो लोगों को कंफर्मेशन हुआ कि वेरी गुड, यहां पे कप का हैंडल भी बन गया। अब जैसे ही सेवेंटी टू थाउजेंड के ऊपर ये bitcoin जाता है, एक फ्रेश ब्रेकआउट आता है और एक बड़े मूव के लिए bitcoin रेडी हो गया है। और बड़ा मूव क्या होगा, यूजुअली कप का पैटर्न क्या कहता है, जितना ये नीचे था उतना ही ऊपर जाएगा। मतलब आप ये समझ सकते हो कि डेढ़ डेढ़ लाख डॉलर के यहाँ पे टारगेट मुझे मिल रहे हैं, जो मैं देख पा रहा हूं कि भाई जैसे ये सेवेंटी टू, सेवेंटी थ्री थाउजेंड के ऊपर जाएगा, फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर्स का आप स्टॉप लॉस लगाओ और सीधा आप डेढ़ लाख bitcoin के लिए खेल जाओ, क्योंकि ये बड़े कप विथ हैंडल के पैटर्न का ब्रेकआउट आया है। ऐसे काम नहीं होता। अब मैं एक्चुअल स्टोरी आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि मेरा माइंडसेट क्या चल रहा है। मेरा माइंडसेट ये चल रहा है कि अभी जब तक यूएस के इलेक्शन है और उस इलेक्शन के रिजल्ट आते हैं, एक बार हल्का फुल्का डिप आ जाए और वापस से ये कंप्लीट मार्केट बाउंस बैक कर जाए, वो बेस्ट के सिनेरियो। इस कंप्लीट सिनेरियो में फिफ्टी टू थाउजेंड से लेके फिफ्टी थाउजेंड एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट कैसे काम करेगा। इसको यूजुअल केस में ये ब्रेक नहीं करना चाहिए। अगर ये ब्रेक कर जाता है तो हमारा थीसिस खत्म हो गया है, वहीं पे बात हमारी खत्म हो गई है। प्लस क्या ये यहां पे इस कंप्लीट कप विथ हैंडल के पैटर्न का ब्रेकआउट देगा? आई थिंक यस, ब्रेकआउट भी देगा और ब्रेकआउट देने के बाद ये रियलाइज करवाएगा कि ये ब्रेकआउट तो हो गया पर ये फॉल्टी ब्रेकआउट था और ये कंप्लीट ब्रेकआउट फेल हो गया है। ये पॉसिबिलिटी मुझे बहुत ज्यादा लग रही है बिकॉज इतना डीप बनाता है ये कप का पैटर्न कि हल्का सा ब्रेकआउट आते ही लोगों को लगेगा कि यार ये तो बहुत बड़ा ब्रेकआउट आ चुका है, एक बड़ी रैली के लिए यहां पे bitcoin रेडी हो रहा है। आई पर्सनली फील कि ऐसा होने की जगह फॉल्टी ब्रेकआउट देके या फिर वापस से ये एक बार सेवेंटी टू, सेवेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर्स तक जाए, यहां पे थोड़ा कंफ्यूजन करे, फिर वापस से एक बार चाहे ब्रेकआउट भी दे दे। मैं तो कह रहा हूं ब्रेकआउट भी आ गया, पर उस ब्रेकआउट आने के बाद वापस से उस ब्रेकआउट के फेल होने के बहुत चांसेस रहते हैं। तो कंक्लूजन बताता हूं हमारे डिस्कशन का क्या हुआ है। पहला, मेरा पर्सनल माइंडसेट ये कह रहा है मेरी पर्सनल स्टडी एजुकेशन के अकॉर्डिंग कि भाई अगर 72,000 के ऊपर डॉलर के ऊपर जाता भी है, मैं कोई लंबी पोजिशनल ट्रेड यहां पे नहीं लूंगा on the positive side, because उस ब्रेकआउट के फेल होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, बिकॉज ये कप की जो डेप्थ थी ये बहुत ज्यादा थी, ऑलरेडी 3 गुना ये bitcoin हो चुका है, अब यहां से और 3 गुना होना या डबल हो जाना बहुत मुश्किल रहेगा। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। सेकंड, जब तक यूएस के इलेक्शन आते हैं तब तक मेजर क्रैश आना थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा, बिकॉज पास में देखा गया है कि यूएस के इलेक्शन के आसपास ये माहौल ठीक रहता है, पर यूएस के इलेक्शन के रिजल्ट के बाद वापस से ये जो ब्रेकआउट हो रखा है ये ब्रेकआउट फेल हो जाए और हमें कोई डिप मिल जाए, वो अपॉर्चुनिटी हमारे लिए बड़ी होगी और वो अपॉर्चुनिटी में इवन शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी हमारे लिए बड़ी होगी, तो उसके ऊपर रिवर्सल को आपको ध्यान रखना होगा। कैसा लगा ये आपको डिफरेंट एनालिसिस मुझे बताइएगा। अब इस कंप्लीट सिनेरियो में हमारी स्ट्रैटेजी क्या होती है मैं वो आपको समझाने जा रहा हूं, तो इस वीडियो को अभी से ही लाइक कर दीजिए। आपका व्यू क्या चल रहा है bitcoin से रिलेटेड, क्या bitcoin 1 लाख डॉलर पहले होगा या फिर थोड़ा बहुत जर्क दे देगा 1 लाख डॉलर तक पहुंचने से पहले? और जर्क का मतलब ये होता है कि मिनिमम वापस से 25 से 30 35% तक का डिप दे देगा। आपका क्या व्यू बन रहा है कमेंट करके मुझे बताइएगा। अब हम चलते हैं अपनी स्ट्रैटेजी के ऊपर। इससे पहले हम स्ट्रैटेजी पे जाए, मैं आपको इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा Delta Exchange India की तरफ से, जहां पे आप directly futures and options bitcoin में और बाकी सारी करेंसीज में जो क्रिप्टो करेंसीज होती है उसमें ट्रेड कर सकते हो। यहां पे डेली वॉल्यूम्स कितने हैं वो आप चेकआउट कर सकते हो। One of the highest volumes आपको इंडिया में ट्रेड होते हुए यहीं पे मिलेंगे। यहां पे आपको विदाउट ओनिंग द क्रिप्टो आप ट्रेड कर पाओगे। मार्जिन आपको सीधा पीएनएल में आईएनआर में मिलेगा, डिपॉजिट भी आईएनआर में होगा, विड्रॉल भी आईएनआर में होगा। जैसे ही आप डिपॉजिट करोगे एक नोशनल कन्वर्जन आपका 85 रुपीस पर डॉलर के हिसाब से हो जाएगा। ट्रेड आपको डॉलर्स में दिखेगी ताकि आप प्रॉपरली ट्रैक कर सको, क्योंकि इंटरनेशनल टर्म्स में डॉलर में क्रिप्टोज में काम होता है। पर वापस से आप जब विड्रॉ करोगे आप ही के बैंक अकाउंट में सीधा आपको आईएनआर मिल जाएगा। यहां पे एफएनओ ट्रेडिंग हो जाती है, पर इवन बेटर है बिकॉज आप स्मॉलर लॉट्स में काम कर सकते हो। 24/7 यहाँ पे काम होता है। यहाँ पे आपको मार्जिन रिक्वायरमेंट काफी हाई रहती है, मार्जिन आपको अच्छे मिल जाते हैं, डेली एक्सपायरीज भी मिल जाती है, वीकली एक्सपायरीज भी मिल जाती है, मंथली एक्सपायरीज भी मिल जाती है। आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। डेली एक्सपायरीज है, वीकली एक्सपायरीज है, मंथली एक्सपायरीज है और आने वाले मंथ की भी एक्सपायरी में भी यहाँ पे आपको ट्रेड करने में लिक्विडिटी ठीक मिल जाती है, तो एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन हो जाता है। Delta Exchange India में अगर आप क्रिप्टोज में ट्रेड करने के लिए अपना अकाउंट खोलना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन काउंट में मिल जाएगा। प्लस कुछ एडिशनल बेनिफिट भी मिलेंगे अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अपना अकाउंट खुलाएंगे, आप चेकआउट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन कर दिया है। बास्केट ऑर्डर्स आप लगा पाओगे, स्ट्रैटेजी खुद की बना पाओगे, in the money out of the money options में काम कर पाओगे, पीएनएल का प्रॉपर एनालिसिस मिलेगा। ये सारे फीचर्स आपको इस प्लेटफॉर्म पे मिल जाते हैं।
चलिए चलते हैं हमारी स्ट्रैटेजी क्या होती है उसे समझने की तरफ। देखिए, सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि हमारा शॉर्ट टर्म यानी कि एक महीना, दो महीना, ढाई महीने का क्या व्यू बन रहा है। ढाई महीने तक का व्यू मतलब यूएस के इलेक्शन और इलेक्शन के रिजल्ट तक का व्यू बन रहा है पॉजिटिव, पर उसके बाद ये जो ब्रेकआउट होगा, इस ब्रेकआउट में इतना बड़ा स्टॉप लॉस लगा के मैं पर्सनली ट्रेड लेने के मूड में नहीं रहूंगा, क्योंकि वो ब्रेकआउट के फेल होने के चांसेस होंगे। मेरा थीसिस, मेरी स्टडी अभी तक की बोल रही है, my study can be wrong, ये मेरी एक्सपर्टीज नहीं है, पर चार्ट्स को देख के जो मुझे समझ आ रहा है वही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब यहां पे मेरा पर्सनल माइंडसेट क्या होगा, यहां पे मेरा माइंडसेट होगा वीकली और मंथली एक्सपायरीज में वर्टिकल क्रेडिट्स बनाने का, जहां पे आपका स्टॉप लॉस भी स्ट्रिक्ट होता है, स्टॉप लॉस आपका इनबिल्ट रहता है स्ट्रैटेजी में, कभी कोई फ्रीक मूव आ जाए तब भी आपका स्टॉप लॉस मेंटेन है, प्लस आपको कभी भी बड़ा लॉस नहीं हो पाएगा बिकॉज आपने कवर कर रखी है पोजीशन। क्या होता है मैं आपको समझाता हूं। फॉर एग्जाम्पल यहां पे हमें 52,000 के आसपास जब डॉलर्स में मिल रहा था, मैं यहां पे स्ट्रैटेजी बनाना चाहता था तो क्या स्ट्रैटेजी बनती। सबसे पहले मैं यहां पे 52,000 डॉलर के आसपास का bitcoin को पुट को, bitcoin के पुट को शॉर्ट कर देता है यहां पे, यानी कि मैंने पीई शॉर्ट कर दिया और 50,000 के पीई को मैंने कवर भी कर लिया, मतलब ये मेरा वर्टिकल क्रेडिट की स्ट्रैटेजी हो गई। यहां पे मैंने सेल किया, यहां पे मैंने बाय किया, रफली रफली वन इज टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बन जाता, क्योंकि यहां पे आपने कवर कर रखा है, ऑब्वियसली आपको रिस्क भी रहेगी, रिस्क ज्यादा रहेगी, पर सक्सेस की प्रोबेबिलिटी इस स्ट्रैटेजी में आपकी काफी हाई हो जाती है। बुलिश माइंडसेट है स्पेशली डिप्स में, तो ये स्ट्रैटेजी परफेक्ट हो जाती है, जहां पे आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो तो फेवर में नहीं है, क्योंकि यहां पे आपका रिस्क थोड़ा सा ज्यादा रहेगा बिकॉज आपने नेट इनफ्लो हुआ है। पर अगर यहां पे कंप्लीट bitcoin फ्लैट हो गया, हल्का फुल्का गैप अप हो गया, हल्का फुल्का फ्लैट के साथ साथ हल्का फुल्का गैप डाउन भी हो गया, तीन सिनेरियो में आप पैसा कमा के जाओगे। ये होती है पहली स्ट्रैटेजी जिसको हम कहते हैं वर्टिकल क्रेडिट, जहां पे आपका नेट इनफ्लो होता है। इसी की जगह आप चाहते हो कि नहीं यार मेरा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मुझे फेवर में चाहिए, चाहे थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाए, तो दूसरी स्ट्रैटेजी हो सकती है कि आपको सबसे पहले कॉल बाय करना पड़ेगा, जो आप यूजुअली एट द मनी मतलब 55,000, 56,000 के आसपास का कॉल बाय करोगे, plus out of the money जाके आप कॉल को शॉर्ट भी कर दोगे। फॉर एग्जाम्पल आपने 52,000 डॉलर्स के आसपास का कॉल को बाय किया है, 54 या फिर 55,000 डॉलर्स के कॉल को सेल कर दिया है। यहां पे आपको अपने डायरेक्शन में मूव चाहिएगा तभी आप प्रॉफिट में आ पाओगे। पर ये सेकंड स्ट्रैटेजी भी काम कर सकती है अगर आप एक्सपीरियंस ट्रेडर हो। देखो अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, रिस्क लेने की कैपेसिटी है, आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा चाहिए, चाहे प्रोबेबिलिटी ऑफ विन कम हो, तो ये सेकंड स्ट्रैटेजी आपके लिए हो जाती है, जहां पे एट द मनी तो आप कॉल बाय करोगे और आउट ऑफ द मनी जाके आप कॉल सेल कर दोगे। ये आपकी रिस्की स्ट्रैटेजी होगी। अगर आपको प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस ज्यादा चाहिए तो आपको ये सेकंड स्ट्रैटेजी यूज करनी पड़ेगी। इस स्ट्रैटेजी में आप एट द मनी से हल्का सा बाहर जाके आप पुट को शॉर्ट कर दोगे और further out of the money जाके आप पुट को बाय कर लोगे। ये हो गई आपकी वर्टिकल क्रेडिट की स्ट्रैटेजी। अब अगर आप ये चाहते हो कि इन दोनों स्ट्रैटेजी में क्या risk reward ratio live trade करके मैं दिखाऊं, दिखाऊं कि कैसे स्ट्रैटेजी बनती है, तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा।
आज का मेन वीडियो था किस तरीके से एनालिसिस किया जाता है, कप विथ हैंडल बनता है, कप विथ हैंडल फॉल्टी कब होता है, क्या प्रोबेबिलिटी होती है, bitcoin का क्या एनालिसिस बन रहा है इसके ऊपर। अगर आप स्ट्रैटेजी के ऊपर डिटेल में चाहते हो कि मैं आपको वीडियो बना के बताऊं और लाइव करके दिखाऊं तो कमेंट डाल के मुझे बता दीजिएगा। अगर आपके कमेंट्स मिले तो हम ये बताने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो कंप्लीट education purpose के लिए, कोई भी काम करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करना मत भूलिएगा। मैंने यहाँ पे आपको किस तरीके से एनालिसिस होता है और क्या स्ट्रैटेजीज हो सकती है उसे समझाने की कोशिश करिए। कोई रिकमेंडेशन, कोई भी एडवाइस या टिप नहीं थी। फाइनली Delta Exchange India में अपना अकाउंट खुलाने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा। Happy learning and I will see you very soon.